तो इस Thar rear wheel drive version कब की लॉन्च हो चुकी थी, लेकिन उसका बेस वेरिएंट जो कि exactly 10 lakh ex showroom price में आता था, वो काफी लोगों ने नहीं देखा था। और जैसे आप इसे एक बार देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक रगेड ऑफ रोडर वाला लुक आएगा इसमें। फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल्स नहीं मिलते हैं, फॉग लैंप्स यहाँ पे आपको नहीं मिलते हैं, व्हील्स आपको 16 इंचेस के मिलेंगे स्टील रिम की फॉर्म में, एलॉय व्हील्स आपको नहीं मिलेंगे। बाकी इंटीरियर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। इंटीरियर में गाइस आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलता है और साथ ही साथ आपको यहाँ पे वो स्पीकर भी नहीं दिए गए हैं। इसी के साथ क्रूज कंट्रोल एक ऐसा फीचर है जो कि इस वेरिएंट से मिसिंग है और आफ्टर मार्केट आप उसको ऑप्ट भी नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा रियर प्रोफाइल एक बार चेकआउट कर लेते हैं। रियर से देखने पे कुछ ऐसी टाइप की लगती है। अच्छी बात यह है कि एलईडी लाइटिंग्स आपको यहाँ पे दे दी गई है और स्पेयर व्हील आपको मिलता है अगेन 16 इंचेस का। तो कैसी लगी आपको Thar का ये AX ऑप्शनल वेरिएंट? इस पे डिटेल में वीडियो हमने motor planet official YouTube channel पे पोस्ट की है, आप वो वीडियो एक बार चेकआउट कर सकते हैं।